हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम कमीज़ की कटिंग कर रहे हैं जो प्रिंटेड सूट है उसकी। तो सबसे पहले हमने दोनों साइडों को लिया है और कुछ इस तरीके से फोल्ड किया है और फोल्ड आपको बराबर करना है जहाँ से। तो जहाँ से बराबर करने के बाद में आपको इसका जो घेरा है वो नापना है। तो आप सूट के जैसे नापते हो उसको चौथाई रखना है इसमें। तो मैंने इसको 11 इंच पे रखा है। अगर आप सूट से देखकर नाप रहे हैं तो आपको उसका आधा रखना होता है सूट का। अगर आप इंसान का नाप ले रहे हैं तो उसका चौथाई रखना होता है। तो आप लेंथ आप जितनी रखना चाहते हैं उतनी रख सकते हैं। तो मैंने इकतालीस इंच ली है इसकी लेंथ, तो मैं इकतालीस इंच रखूँगी और जहाँ से ऊपर से इसको कटिंग कर दूँगी। तो नापने के बाद में आपको प्रॉपर कुछ इस तरीके से इसकी कटिंग कर लेनी है। आप जितना रखना चाहते हैं उतना रख के उसको जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग कर देनी है। और कटिंग करने के बाद में अब हमें मोढे की जो निशान लगाना है, मैंने सात इंच पर मोढे की निशान लिया है। तो कुछ इस तरीके से, तो जहाँ से मैं बारह से बारह इंच लूँगी, साढ़े बारह इंच लिया है। तो हिप्स का निशान है वो मैंने साढ़े बाईस इंच पर रखा है। तो कुछ इस तरीके से रखने के बाद में इन सभी को मिला देंगे हम। तो कुछ इस तरीके से इसको एक लाइन बना लेंगे, जहाँ से कुछ इस तरीके से, जहाँ से मैंने सभी लाइनों को मिला लिया है कुछ इस तरीके से। तो जहाँ से मिलाने के बाद में आपको अब जो तीरा है उसका निशान लेना होगा। तो आप तीरा जितना रखना चाहते हैं उतना रख लिया है आप अपने सूट के अनुसार। तो मैंने साढ़े छः इंच तीरा रखा है। साढ़े छः इंच तीरे का निशान लगाने के बाद में इन दोनों को हम मिला देंगे कुछ इस तरीके से। और जहाँ से मिलाने के बाद में अब हमें मोढे का निशान लगाएंगे। तो मैंने इसे कुछ इस तरीके से रखा है और डेढ़ इंच पर इसका निशान लगाया है। जहाँ से इसको गोलाई देंगे हम, जो मोढे की काट है इसको। तो अब हमें छाती पे निशान लगाना है। तो छाती मैंने नौ इंच पे रखी है, आप कम ज़्यादा भी रख सकते हैं आप अपने अनुसार। तो कमर का निशान मैंने नौ इंच पे लगाया है, आप कम या फिर ज़्यादा पे भी लगा सकते हो आप अपनी फिटिंग के अनुसार।
तो जहाँ से मैंने इसको हिप को साढ़े नौ इंच पे निशान लगाया है। तो कुछ इस तरीके से इन दोनों निशानों को मिला देंगे अब हम। यहाँ से दूसरे को भी हमें कुछ इस तरीके से मिलाना है। और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको आप दो इंच बराबर रख लेना जहाँ से कुछ इस तरीके से। और जो एक्स्ट्रा है उसको हम कटिंग कर देंगे। तो जहाँ से मैं एक इंच निशान लगाऊँगी उसको कुछ इस तरीके से मिला दूँगी इन दोनों को आपस में। तो जहाँ से भी मैंने जो आगे की काट डाली है कमीज़ की, तो जहाँ से भी मैंने डेढ़ इंच पे डाली है कुछ इस तरीके से। जहाँ से इसकी कटिंग करने के बाद में अब हमें जो पीछे का गला है उसको बनाएंगे। पीछे का गला मैंने दो इंच रखा है, तो आप कम या फिर ज़्यादा रख सकते हो। तो मैंने नीचे की साइड से चार इंच पे लिया है और इन दोनों को कुछ इस तरीके से मिलाऊंगी मैं। जब तक मैं इसे मिला रही हूँ, आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक शेयर एंड कमेंट करके हमें बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। सो अगर आपको कुछ समझ ना आए तो आप हमें पूछ भी सकते हो कमेंट करके। तो इस, इस तरीके से मैं आधे इंच की यहाँ से गुलाई दे दूँगी। जहाँ से इसको पूरा गोल बना देंगे। तो जहाँ से इसको गोलाई देने के बाद में अब मैं इसको कटिंग करूँगी। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको निकाल देंगे। तो कुछ इस तरीके से मोढे की पिछली कटिंग करनी है पहले हमें। तो जहाँ से आधे इंच की काट डालनी है, अगर आप बिना इंच टैप की हेल्प से भी डाल सकते हैं। अगर आपको नाप कर डालनी है तो आप जहाँ से आधे इंच की कुछ इस तरीके से तिरछी कटिंग करनी है। और जहाँ से कटिंग करने के बाद में अब हम इसकी ऊपर से और गले के भी साथ ही कटिंग कर लेंगे। और कुछ इस तरीके से मैंने इसको गले की कटिंग भी कर ली है। और अब हमें बाजू की कटिंग करनी है तो आपको कपड़े को कुछ इस तरीके से पहले सीधा रखना है और एक कपड़े को उसके ऊपर उल्टा रख लेना है।
और रखने के बाद में आपको देखना है कि आपका जो प्रिंटेड है वो बराबर आए, कहीं से आगे या पीछे नहीं होना चाहिए। तो रखने के बाद में दोनों को कुछ इस तरीके से बराबर फोल्ड कर लेंगे। आपको जितनी लेंथ रखनी है उसे दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेना होता है इसके लिए बाजू के। तो आपको मैंने जहाँ से प्रिंट से ही नापा है तो इसलिए मैं पूरा ही रखूँगी, इसमें आधा इंच ज़्यादा रखा है। तो अगर आप कोई भी प्लेन सूट में रख रहे हैं तो उसके लिए आपको दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखना होता है इसमें। तो कुछ इस तरीके से मैं इसको निशान लगाऊँगी नापने के बाद में। और जहाँ से भी आपको नापना है तो जहाँ से आपको तीन इंच पे निशान लगाना है। आपको बाजू की चौड़ाई है वो दस इंच लेनी है, नौ फिर या फिर दस ले सकते हो आप। दस इंच लेने के बाद में अब हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे और ऊपर भी साढ़े तीन इंच पर ही निशान लगाएंगे और इसे लगाने के बाद में इन दोनों निशानों को आपस में मिला देंगे। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसे मिलाया है। और जहाँ से मिलाने के बाद में अब आपको ऊपर से जितना मोड़ा रखना है उतना रखना रख लेना है। मैंने साढ़े सात इंच पे रखा है तो मैं जहाँ से निशान लगाऊंगी। और जहाँ से निशान लगाने के बाद में अब मैंने कुछ इस तरीके से इसको गोलाई दी है। तो जहाँ से गोलाई देने के बाद में अब हमें जहाँ से इसकी कटिंग कर लेनी है कुछ इस तरीके से। जहाँ से कटिंग करने के बाद में अब हमें जो आगे की इसकी मूरी है वो नापनी है, वो आप अपने अनुसार रखना और दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखना उससे। तो कुछ इस तरीके से मैंने इन दोनों को इस तरीके से मिलाया है जहाँ से, और दूसरी साइड भी इसको कुछ इस तरीके से मिला देंगे। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। सो मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू. अब मैं जहाँ से आधे इंच पर कटिंग का निशान लगाऊंगी बाजू के आगे की साइड, आप दोनों कपड़ों को ही लगाना कुछ इस तरीके से। सो मेरी वीडियो देखने।